हेलो दोस्तों, योगी जी ने ऐलान किया है कि उत्तर प्रदेश में फ्री गैस सिलेंडर बांटे जाएंगे, यानी कि होली दिवाली मिलेगा दो फ्री गैस सिलेंडर। राज्य सरकार उज्ज्वला योजना के तहत इसी होली में पहला मुफ्त गैस सिलेंडर देने की तैयारी में है। खाद्य रसद विभाग में होली पर गैस सिलेंडर देने के लिए प्रस्ताव शासन को भेज दिया है। प्रदेश में उज्ज्वला योजना के 1.65 करोड़ लाभार्थियों को होली पर सिलेंडर देने में सरकार पर 3000 करोड़ का भार आएगा और आज दीपावली पर निःशुल्क सिलेंडर देने का ऐलान किया था। अब पहली होली पर इसे देने की तैयारी में है। खाद्य व रसद विभाग ने सोमवार को अपना प्रस्ताव शासन को भेज दिया है। इस प्रस्ताव पर मोहर लगाने के बाद वित्त विभाग से बजट जारी किया जाएगा और जिलों में सिलेंडर दिए जाएंगे। उज्ज्वला योजना के तहत गैस कनेक्शन की भी भाजपा सरकार नीति है। निःशुल्क राशन योजना को बढ़ाई जाएगी। मांग राज्य सरकार निःशुल्क राशन योजना को बनाने जा रही है। इसके लिए शासन ने खाद्य व रसद विभाग से प्रस्ताव मांग लिया है। इससे पहले सरकार ने दिसंबर से मार्च तक निःशुल्क राशन, इसी महीने निःशुल्क राशन की व्यवस्था खत्म हो रही है। इसके तहत राष्ट्रीय खाद्य सुरक्षा के तहत मिलने वाले गेहूं व चावल को निःशुल्क दिया जा रहा है। उत्तर प्रदेश सरकार द्वारा किए गए वादों को पूरा करने के लिए मंत्रालय द्वारा जारी एक आंकड़ा प्रस्तुत किया गया है, जिसके कारण प्रदेश सरकार को आने वाला बोझ आंकड़ों में है, जिसे प्रत्येक उत्तर प्रदेश के नागरिकों को इस फ्री राशन और अन्य महत्वपूर्ण बिंदुओं पर ध्यान देना आवश्यक है। इसमें तीन करोड़ रुपए का भार आएगा। दो करोड़ मुफ्त गैस सिलेंडर देने की घोषणा सरकार ने की है। गेहूं व चावल दो सौ नब्बे करोड़ रुपए प्रति माह, चार महीने का ग्यारह सौ साठ करोड़ रुपए माह। चना, नमक, तेल सात सौ पचास करोड़ प्रति माह और चार महीने का तीन हजार करोड़ प्रति करोड़ रुपए। ओके, आज के लिए इतना ही। हमारे चैनल को सब्सक्राइब और लाइक करना ना भूलें। Thank you for watching.